हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं Balapir Electronics चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों हम एक CRT TV का किट खोल के लाए हैं रिपेयर करने के लिए, और इस किट में दोस्तों प्रॉब्लम है कि इसमें सप्लाई लाइन देने पर दोस्तों केवल इसमें से गुरगुराहट की आवाज़ आ रहा है और TV दोस्तों चालू नहीं हो रहा है, ना ही दोस्तों ईएसटी बन रहा है। ठीक है, तो इस प्रॉब्लम को दोस्तों हम रिपेयर करेंगे।
दोस्तों यह वही CRT TV बोर्ड है जिस टीवी में पिक्चर ट्यूब फूटा हुआ निकला था और गुड़गुड़ाहट की आवाज़ आ रहा था। तो हम आपको बोले थे कि नेक्स्ट वीडियो में हम ठीक करके आपको दिखाएंगे, वही दोस्तों हम आपको नेक्स्ट वीडियो दे रहे हैं। ठीक है,
तो सबसे पहले दोस्तों इस सर्किट में दोस्तों सर्किट जो बोर्ड है इसमें आपको सप्लाई देकर और साउंड सुना देते हैं गुरगुराहट की आवाज़। और दोस्तों यह चाइना मॉडल का सीआरटी बोर्ड है, ठीक है, जिसको हम लोग चाइना सीआरटी टीवी भी कहते हैं। दोस्तों ये देखिए यहाँ पर जो सिस्टम आईसी लगा हुआ है यह अट्ठासी तिहत्तर सिक्स पी आर सिक्स है, ठीक है, और ये इसका ई एस टी दस दस ए है। ये पावर सप्लाई में दोस्तों अट्ठारह जीरो दो ट्रांजिस्टर लगता है, लेकिन इसका सर्किट काम नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से यहाँ पर यूनिवर्सल पावर सप्लाई लगाया हुआ है मैजिक बोर्ड। तो इसमें जो प्रॉब्लम है दोस्तों कि सप्लाई लाइन देने पर गुरगुरा रहा है, तो देखिए हम इसमें सप्लाई लाइन देते हैं और इस एक स्पीकर का कनेक्शन कर देते हैं और देखिए कि यह गुरगुराहट की आवाज़ दे रहा है कि नहीं। ठीक है, यहाँ पर देखिए हम स्पीकर का तार जोड़ देते हैं और चलिए हम अब इसमें सप्लाई देकर आपको दिखाएंगे। तो हम देखिए एसी मेन कोड यहाँ पर यह जोड़े हुए हूँ, इससे दोस्तों हम इसमें सीरीज सप्लाई देंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों हम इसमें सप्लाई देते हैं, आप ध्यान से सुन लीजिएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों इससे आवाज़ गुरगुराहट की आ गए, देख लीजिए। ठीक है, ध्यान से दिखा देते हैं, देख लीजिए दोस्तों, सुन लीजिए साउंड। ठीक है, यही इसमें दोस्तों प्रॉब्लम है। जब जब दोस्तों दोनों स्पीकर लगा हुआ रहता है और टीवी के कैबिनेट में जब यह कसा हुआ रहता है तो दोस्तों आवाज़ इसका और तेज आता है। ठीक है, तो यही दोस्तों इसमें प्रॉब्लम है। अब आपको दिखाते हैं कि ईएसटी बनता है कि नहीं। ये स्पीकर हटा देते हैं और ये देखिए ईएसटी कैप, ठीक है, यहाँ पर है। अब हम ईएसटी चेक करेंगे कि ईएसटी हमारा बन रहा है कि नहीं। चाहिए सप्लाई दे देते हैं। तो दोस्तों हम सप्लाई दे दिए हैं। यहाँ पर देखिए हम एक पॉइंट को यहाँ पर अर्थ कर दे रहे हैं, मीटर का हम एक प्रोड लिए हैं और दूसरे सिरे से दोस्तों हम इसके ईएसटी पर सटाएंगे। तो देखिए यह सट जा रहा है, लेकिन दोस्तों ईएसटी हमारा नहीं बन पा रहा है। ठीक है, जो भी इस किट में प्रॉब्लम है इस प्रॉब्लम को दोस्तों अब हम रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों चलिए अब हम वीडियो शुरू करते हैं इसका रिपेयर करने की प्रक्रिया। उससे पहले दोस्तों मैं आपसे सादर प्रार्थना करता हूं कि अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल करें ताकि आपको ऐसे टेक्निकल वीडियो का दोस्तों मैसेज हमेशा मिले। और दोस्तों वीडियो जब भी देखिए तो बिना वीडियो को स्किप किए हुए देखिए और स्थिर से देखिए, ध्यान से देखिए, तभी दोस्तों आप समझ पाइएगा। ठीक है, वीडियो भगा दीजिएगा तो नहीं समझ पाइएगा। तो चलिए दोस्तों आपको अब अब हम सारा वोल्टेज पहले चेक करके दिखाते हैं इसका। तो देखिए हम मीटर को डीसी 200 के रेंज में सेट कर दिए हैं और जो पावर सप्लाई से जो आउटपुट वोल्टेज निकलता है सारे सेक्शन को चालू करने के लिए, सबसे पहले दोस्तों हम वोल्टेज ही चेक करेंगे कि सभी वोल्टेज हमारा सही है कि नहीं। तो दोस्तों हम इसमें सप्लाई दे दिए हैं, तो मीटर का एक प्रोट देखिए हम यहाँ पर ग्राउंड कर दिए हैं। दूसरे सिरे से दोस्तों हम यहाँ पर वोल्टेज देखेंगे तो देखिए 110 वोल्ट के जगह पर दोस्तों कोई भी वोल्टेज हमारा नहीं दिखा रहा है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों देखेंगे यहाँ पर 24 से 27 वोल्ट वोल्टेज आना चाहिए। यहाँ पर देखिए एक वोल्ट वोल्टेज दिखा रहा है। फिर दोस्तों यहाँ पर 11-12 वोल्ट सप्लाई आना चाहिए, तो यहाँ पर दोस्तों साढ़े सात वोल्ट के करीब सप्लाई है। और यहाँ पर दोस्तों हमारा 14 से 16 वोल्ट सप्लाई आना चाहिए साउंड सेक्शन के लिए, जो सप्लाई दोस्तों हमारा तीन साढ़े तीन वोल्ट सप्लाई है। हमारा मेन सप्लाई दोस्तों 110 वोल्ट आउट नहीं कर रहा है और सारा सप्लाई दोस्तों ड्रॉप कर गया है। इसी वजह से दोस्तों इसमें से गुड़गुड़ाहट की आवाज़ आ रहा है। इसका सप्लाई आउटपुट सप्लाई में दोस्तों इसका प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम आउटपुट सप्लाई को चेक करेंगे। तो चलिए टीवी का सप्लाई बंद कर देते हैं। इस किट का सप्लाई हम देखिए हम निकाल दिए हैं। और चेक करने का तरीका आपको बताते हैं कि अगर आपके पास भी इस किस्म का प्रॉब्लम आए तो कैसे चेक कीजिएगा। तो 110 वोल्ट की जो सप्लाई देख रहे हैं, ये लाइन यहाँ से यहाँ पर आया है और यहाँ से इंटर करके ये रेजिस्टेंस द्वारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन को सप्लाई गया है। तो सबसे पहले दोस्तों 110 वोल्ट सप्लाई इसी में जाता है, इंटर करता है हॉरिजॉन्टल सेक्शन को चालू करने के लिए। तो हॉरिजॉन्टल सेक्शन की जो हमारा सप्लाई है, इस रेजिस्टेंस का एक पिन दोस्तों हम ओपन कर देंगे, हॉरिजॉन्टल सेक्शन की सप्लाई को हम काट देंगे। और काटने के बाद दोस्तों फिर से वोल्टेज चेक करेंगे कि वोल्टेज हमारा सही हो पाता है कि नहीं। ठीक है, तो देखिए दोस्तों इस रेजिस्टेंस को देखिए हम यहाँ पर से ओपन कर दिए हैं, एक सिरे को दोस्तों हम निकाल दिए हैं। अब दोस्तों हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन में सप्लाई यहाँ पर कट गया है, देखिए निकाले हुए हैं। अब आइए दोस्तों हम इसमें सप्लाई देते हैं और फिर से दोस्तों वोल्टेज नाप लेंगे कि हमारा वोल्टेज सही हुआ कि नहीं, क्योंकि दोस्तों हॉरिजॉन्टल सेक्शन में शॉर्ट रहेगा तो दोस्तों हमारा आउटपुट सप्लाई 110 वोल्ट ड्रॉप कर जाएगा, डाउन हो जाएगा। और जब यह सप्लाई दोस्तों डाउन करेगा तो सारा वोल्टेज जो है दोस्तों चारों वोल्टेज यहाँ जो आउट करता है वर्टिकल सेक्शन और आईसी के लिए और साउंड सेक्शन के लिए, सारे वोल्टेज में दोस्तों आपको डिफरेंट आ जाएगा। तो दोस्तों हमें हॉरिजॉन्टल सेक्शन की सप्लाई काट दिए हैं। चलिए अब हम सप्लाई दे दिए हैं पुनः टीवी में, और यहाँ से दोस्तों अब पुनः हम सप्लाई नाप लेते हैं। तो दोस्तों देखिए अभी भी हमारा 110 वोल्ट नहीं बन रहा है। यहाँ पर देखेंगे वर्टिकल सेक्शन की सप्लाई, तो ये दोस्तों देखिए एक से डेढ़ एक वोल्ट अभी भी सप्लाई यहाँ पर दिखा रहा है जितना पहले दिखा रहा था।
यहाँ पर दोस्तों साढ़े सात वोल्ट, यहाँ भी दोस्तों सेम प्रॉब्लम है। यानी दोस्तों अभी हमारा प्रॉब्लम बिल्कुल सेम है, हमारा प्रॉब्लम सही नहीं हुआ है। यानी दोस्तों जब हम हॉरिजॉन्टल सेक्शन का सप्लाई काटे हुए हूँ तब पर भी दोस्तों हमारा वोल्टेज डाउन कर रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले अब हम पावर सप्लाई को चेक करेंगे। तो हम किट का सप्लाई काट देते हैं। देखिए हम सप्लाई पिन निकाल दिए हैं। अब हम दोस्तों चेक करेंगे ये जो चार गो डायोड लगे हुए रहते हैं, ये डायोड, तो देखिए हम मीटर को कंटिन्यूटी मोड में सेट कर दिए हैं। अगर डायोड ख़राब होगा तो दोस्तों मीटर में इस किस्म का हरकत होगा और हल्का सीटी की आवाज़ भी दोस्तों आता है यहाँ से। तो फर्स्ट डायोड दोस्तों चेक करते हैं। तो दोस्तों देखिए ये डायोड हमारा ख़राब दिखा रहा है, ठीक है। 110 वोल्ट सप्लाई वाला जो डायोड है यह दोस्तों डायोड खराब दिखा रहा है। अब मीटर का प्रोड उलट के दोस्तों चेक करते हैं। तो देखिए दोस्तों ये दोनों साइड से कंटिन्यूटी इसमें दिखा रहा है, जबकि ऐसा नहीं दिखाना चाहिए था। 500 से 600 के बीच में रेजिस्टेंस वैल्यू दिखाना चाहिए था। ये दोस्तों हमारा डायोड खराब है। अब आइए दोस्तों डायोड दूसरा चेक करते हैं। यहाँ वाला जो वर्टिकल सेक्शन की जो सप्लाई निकालता है, ये देखिए इसमें कंटिन्यूटी वैल्यू नहीं दिखा रहा है। मीटर का प्रोड उलट के चेक करते हैं तो देखिए दोस्तों अब हमारा कंटिन्यूटी वैल्यू दिखाया। इतना ही दोस्तों उस 110 वोल्ट वाले सप्लाई में भी दिखाना चाहिए था। तो दोस्तों हमारा 110 वोल्ट वाला सप्लाई डायोड दोस्तों हमारा ख़राब है। तो ये हमारा डायोड सही है। अब दोस्तों ये डायोड चेक करते हैं। यह भी डायोड दोस्तों हमारा तकरीबन सही दिखा रहा है, देख लीजिए। देखिए दोस्तों हमारा डायोड यह भी सही है। अब साउंड सेक्शन वाला दोस्तों डायोड चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों यह भी डायोड हमारा सही है। केवल जो है दोस्तों हमारा इसमें से 110 वोल्ट सप्लाई वाला डायोड हमारा ख़राब है। तो हम 110 वोल्ट सप्लाई वाला डायोड दोस्तों नया लगाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम इस डायोड को निकाल देते हैं जो हमारा 110 वोल्ट सप्लाई में जो पहले डायोड लगा हुआ है, इसको दोस्तों निकालेंगे। ये देखिए दोस्तों हम इस डायोड को निकाल दिए हैं। यही दोस्तों इसमें डायोड लगा हुआ था, देखिए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर दोस्तों डायोड था, जो दो गो छिद्र दिख रहा है इसी में दोस्तों लगा हुआ था। तीन डायोड दोस्तों हमारा अभी भी लगा हुआ है, ठीक है। तो इस डायोड का दोस्तों अब हम नंबर देखते हैं कि कौन सा नंबर का डायोड इसमें लगा हुआ है। तो दोस्तों इसमें जो डायोड लगा हुआ है नंबर हल्का दिख रहा है दोस्तों, आपको नहीं दिखेगा, are you three A M, यही दोस्तों इस डायोड का नंबर है। तो इस किस्म का डायोड दोस्तों पतला वाला, इस नंबर का दोस्तों डायोड हमारे पास अभी नहीं है। हम दोस्तों दूसरा डायोड इसमें लगाएंगे। तो हम जो दोस्तों डायोड लगाएंगे वह डायोड लगाएंगे ये वाला मोटा वाला, और इस डायोड का दोस्तों नंबर है एम यू आर चार सौ अस्सी। दोस्तों यही दोस्तों हम डायोड लगाएंगे इसमें।
एम देख लीजिए एम यू आर चार सौ अस्सी, ठीक है। यही दोस्तों हम इसमें डायोड लगा देंगे। और दोस्तों हर डायोड में नेगेटिव पॉजिटिव होता है, इसमें भी दोस्तों है। ये उजला धारी जो आप देख रहे हैं रेघारी, यह दोस्तों पॉजिटिव का है और इधर वाला काला वाला दोस्तों नेगेटिव है। सेम दोस्तों इसमें भी है। ये जो आप ऊपर वाला देख रहे हैं ये पॉजिटिव का सिंबल है और नीचे वाला नेगेटिव का सिंबल है। दोस्तों किट में भी सिंबल बना हुआ रहता है। ये देख रहे हैं जो आप, ये तीर का नोखी, तो जिधर नोखी जिस साइड इंडिकेट कर रहा है उस साइड पॉजिटिव होता है और पीछे वाला दोस्तों ये वाला आपको बाएं वाला नेगेटिव होता है। तो दाएं वाला पॉजिटिव और बाएं वाला नेगेटिव। तो हम भी दोस्तों इसमें वैसे ही लगाएंगे, उल्टा लगाएंगे तो यह डायोड खराब हो जाएगा और सप्लाई हमारा नहीं देगा, ठीक है। तो इस डायोड को दोस्तों इसमें बैठा कर सोल्डिंग कर लेते हैं, फिर दोस्तों आपको दिखाते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर इसको बैठा कर सोल्डिंग करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों हम इसमें डायोड लगाकर सोल्डिंग कर दिए हैं, देख रहे हैं यहाँ पर देखिए मोटा वाला दोस्तों डायोड लगा दिए हैं, ठीक है। अब चलिए दोस्तों इसमें सप्लाई देते हैं और देखते हैं वोल्टेज अभी हमारा सही हुआ कि नहीं, ठीक है। वोल्टेज जो नहीं आ रहे थे वह दोस्तों वोल्टेज बना कि नहीं बना, ठीक है। तो मीटर को रख देते हैं, मीटर को डीसी 200 के रेंज में सेट कर दिए हैं। चलिए इस सर्किट में दोस्तों सर्किट बोर्ड में अब हम सप्लाई दे देते हैं। तो दोस्तों हमने इसमें सप्लाई दे दिया है। अब चलिए मीटर के प्रोड से दोस्तों इसको नाप लेते हैं। तो यहाँ पर ये ग्राउंड कर दिए हैं, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे 110 वोल्ट आना चाहिए। अब दोस्तों तो देखिए दोस्तों हमारा वोल्टेज जो है दोस्तों ओके हो गया है, 115 वोल्ट हो गया है। यह दोस्तों अनलोड है। हम हॉरिजॉन्टल सेक्शन की सप्लाई दोस्तों अभी काटे हुए हूँ, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर देखेंगे, ये देखिए दोस्तों 25 वोल्ट वोल्टेज हमारा हो गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर वोल्टेज देखेंगे तो ये दो, दोस्तों देखिए यहाँ पर तकरीबन 11.8 वोल्ट वोल्टेज, यह भी दोस्तों वोल्टेज हमारा ओके हो गया है, एकदम बिल्कुल सही है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए 16 वोल्ट वोल्टेज हो गया है, ठीक है। तो ये सारे वोल्टेज दोस्तों हमारे सही हो गए हैं। तो दोस्तों हॉरिजॉन्टल सेक्शन में अब हम सप्लाई देंगे तो दोस्तों सबसे पहले करेंगे यह कि हॉरिजॉन्टल सेक्शन का जो मेन हॉरिजॉन्टल आउटपुट ट्रांजिस्टर है ये वाला, इसको दोस्तों चेक कर लेंगे, क्योंकि हो सकता है दोस्तों इसके ख़राब होने से हमारा डायोड जल गया हो, या हॉरिजॉन्टल सेक्शन में शॉर्ट सर्किट के लिए दोस्तों हम चेक कर लेते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों आपको बताते हैं कि शॉर्ट है कि नहीं, ठीक है। दोस्तों देखिए हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन में शॉर्ट सर्किट दिखा रहा है। ये देखिए ये नेगेटिव पॉइंट है और ये पॉजिटिव है। तो यहाँ पर नगे हम एक प्रोड रखते हैं, मीटर का एक प्रोड यहाँ मीटर कंटिन्यूटी मोड में है। तो देख लीजिए यहाँ पर कंटिन्यूटी शो कर रहा है, यानी दोस्तों इसमें से कोई भी पार्ट इसका खराब बता रहा है। चलिए ट्रांजिस्टर चेक करते हैं। यहाँ सब जगह दोस्तों हमारा शॉर्टिंग दिखा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम इस ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल लेते हैं, उसके बाद दोस्तों पुनः फिर चेक कर लेंगे। देखिए दोस्तों हम हॉरिजॉन्टल आउटपुट ट्रांजिस्टर दोस्तों निकाल लिए हैं बाहर, ये 1803 है दोस्तों यहाँ से। अब इसको चेक कर लेते हैं, क्योंकि दोस्तों शॉर्ट दिखा रहा था। आप दोस्तों ध्यान से देख लीजिएगा, मीटर कंटिन्यूटी मोड में है।
तो देखिए दोस्तों यह पूरी तरह शॉर्ट दिखा रहा है। यह दोस्तों हमारा ख़राब हो गया है, देख रहे हैं। कहीं से भी दोस्तों मीटर का प्रोड लगा लीजिए उल्टा या सीधा, कंटिन्यूटी दोस्तों फुल दिखा रहा है, ठीक है। तो यह दोस्तों हमारा ट्रांजिस्टर ख़राब हो गया है। और दोस्तों हम इस ट्रांजिस्टर को क्यों निकाले हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा शॉर्ट करने वाला हॉरिजॉन्टल सेक्शन में दोस्तों यही है, यही दोस्तों ज़्यादा शॉर्ट करता है, ठीक है। चलिए इसको हटा देते हैं। अब दोस्तों आपको हम जो प्रिंट कंटिन्यूटी वैल्यू दिखाए थे इसको दोस्तों देख लेते हैं। यहाँ पर नेगेटिव और यहाँ पर पॉजिटिव रखे थे, तो देखिए दोस्तों अब मीटर में कंटिन्यूटी नहीं दिखा रहा है, यानी दोस्तों शॉर्ट हमारा छूट गया है, ठीक है। तो अब हम दोस्तों यहाँ पर न्यू ट्रांजिस्टर एक लगाएंगे और यहाँ पर और जो हम हॉरिजॉन्टल सेक्शन की सप्लाई काटे थे इसको दोस्तों रेजिस्टेंस को जोड़ देंगे। उसके बाद देखेंगे कि टीवी हमारा चालू होता है कि नहीं, ठीक है। हमारे पास भी दोस्तों अठारह जीरो तीन नया ट्रांजिस्टर है दोस्तों, हम इसी ट्रांजिस्टर को इसमें लगा देंगे। तो इसका दोस्तों आगे पीछे पिन करना है हमको, तो आप भी दोस्तों अपने सुविधा के अनुसार इसमें लगा दीजिएगा। ट्रांजिस्टर लगाने से पहले दोस्तों इसको एक बार कंटिन्यूटी हम चेक कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों कभी कभार नया पार्ट भी दोस्तों बाई चांस रेयर केस में ख़राब निकल जाता है। तो दोस्तों आइए चेक कर लेते हैं, कंटिन्यूटी मोड में है मीटर हमारा। देखिए दोस्तों हम जैसा कह रहे थे वैसा हो ही गया। ये न्यू ट्रांजिस्टर एकदम बिल्कुल न्यू है, लेकिन दोस्तों यह ख़राब है। इसका कंटिन्यूटी सारा में जीरो जीरो दिखा रहा है, चाहे मीटर का प्रोड उल्टा रखिए या सीधा। देख रहे हैं, देखिए दोस्तों, ठीक है। तो इसको भी हम हटाते हैं, चलिए दूसरा लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों हम एक दूसरा फिर निकाले हैं, इसको दोस्तों कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे। देख लीजिए ध्यान से दोस्तों, नया सामान भी दोस्तों ख़राब निकलता है। ये देखिए, ये दोस्तों हमारा ट्रांजिस्टर सही है, ठीक है। अब मीटर का प्रोड उलट के दोस्तों देख लेते हैं। देखिए अब कंटिन्यूटी वैल्यू नहीं दिखा रहा है, एक साइड से दोस्तों कंटिन्यूटी दिखाया था। तो यह दोस्तों हमारा ट्रांजिस्टर बिल्कुल सही है। तो इसको दोस्तों अब हम टेढ़ करके टेढ़ा कर देते हैं इसका पिन, और दोस्तों इसके बाद दोस्तों इस किट में लगाएंगे। देखिए दोस्तों हम इसमें ट्रांजिस्टर को कस दिए हैं, बैठा दिए हैं। इसको दोस्तों अब हमको सोल्डरिंग करना है यहाँ पर, ठीक है। इसको दोस्तों सोल्डरिंग कर लेते हैं, फिर दोस्तों आपको बताते हैं, चेक करके दिखाते हैं सप्लाई देकर कि टीवी चालू हो पाता है कि नहीं, ठीक है। दोस्तों हम इसको सोल्डरिंग कर दिए हैं। आइए दोस्तों आप देखते हैं कि अब हमारा टीवी चालू होता है कि नहीं। जो दोस्तों हमारा ईएचटी नहीं बन पा रहा था, देखिए ईएचटी बनता है कि नहीं दे बनता है, ठीक है। चलिए दोस्तों अब हम टीवी में सप्लाई देते हैं और देखते हैं कि ईएचटी बनता है कि नहीं।
तो दोस्तों हमारा ई एस टी बन गया है, सनसनाहट की आवाज़ इसमें से ई एस टी के देखिए सिरसिराहट की आवाज़ आ गया है। ये मीटर का प्रोड लिए हैं। देखिए अब हम एक पिन को यहाँ पर अर्थ कर देते हैं और दूसरे सिरे से दोस्तों हम यहाँ पर ई एस टी के पिन पर दोस्तों सटा कर देखते हैं ई एस टी का चिनगारी देता है कि नहीं। देखिए धीरे धीरे ले जाएंगे, अन्यथा दोस्तों शॉर्ट लगेगा। देखिए दोस्तों, देखिए देखिए ये ई एस टी दोस्तों हमारा चालू हो गया है, सर्किट दोस्तों हमारा चालू हो गया है। अब दोस्तों हम इसका आपको वोल्टेज नाप के सारा दिखा देते हैं एक बार। तो देखिए दोस्तों हम टीवी में सप्लाई दे दिए हैं, ई एस टी हमारा चालू हो गया है। यहाँ पर हम इसको ग्राउंड करते हैं और यहाँ पर 110 वोल्ट, तो देखिए दोस्तों 110 वोल्ट ओके हो गया लोड पे। पहले ये 115 वोल्ट था। यहाँ पर देखिए दोस्तों 25 वोल्ट सेम वोल्टेज है दोस्तों। यहाँ पर 12 वोल्ट और यहाँ पर दोस्तों 15-16 वोल्ट हो चुका है, ठीक है, यह ओके है। और ई एस टी जब बनेगा दोस्तों तो हमारा 180 वोल्ट के सप्लाई निकलेगा, वह भी सप्लाई दोस्तों देख लीजिए यहाँ पर। ये देखिए दोस्तों हमारा यहाँ पर अभी 141-45 वोल्ट दिखा रहा है। जब दोस्तों हमारा यू कॉइल लगेगा तब जाके दोस्तों 170 से 180 वोल्ट की सप्लाई दोस्तों बनता है, ठीक है। और यू कॉइल जब तक नहीं लगेगा दोस्तों तब तक यहाँ पर 170 से 80 वोल्ट सप्लाई आपका नहीं बनेगा। तो दोस्तों इस सर्किट बोर्ड को दोस्तों जिस टीवी से खोल के लाए उसमें ले जाकर सेट कर देंगे, यह दोस्तों पूरी तरह हमारा ओके हो गया है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अच्छ-, यदि आपको अच्छा लगे तो बाईं साइड अंगूठे के निशान को टच कर एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटे बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल जरूर कीजिए दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आपको बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।